हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का डिजिटल जर्नी सपोर्ट के एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आपने प्रोफेशनल email परचेज़ किया हुआ है और उसे आप अपने स्मार्टफोन के अंदर setup करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप godaddy के प्रोफेशनल email को जीमेल एप्लीकेशन के अंदर setup कर सकते हैं और एक ही एप्लीकेशन के माध्यम से आप अपने पर्सनल email को भी मैनेज कर सकते हैं और अपनी प्रोफेशनल email को भी मैनेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हमारी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि हमारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलती रहे। अब हम अपने फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्डर भी ऑन कर लेते हैं, जहां पे हम आपको लाइव दिखा सकें कि कैसे आपको कॉन्फ़िगरेशन को करनी है। तो सबसे पहले आपने जिस भी कंपनी से अपनी प्रोफेशनल email को परचेज़ किया हुआ है उसके डैशबोर्ड के अंदर आपको लॉगिन कर लेनी है। मीन्स कि अगर आपने godaddy से परचेज़ किया हुआ है तो godaddy के अंदर आपको लॉगिन कर लेनी है। तो हमने अपना प्रोफेशनल email godaddy से परचेज़ किया हुआ है तो हमने godaddy के अंदर लॉगिन कर लिया हुआ है। अब यहाँ पे पहले अपने प्रोफेशनल email को आपको कॉन्फ़िगर कर लेनी है, setup कर लेनी है। setup किस तरीके से करनी है उसके ऊपर हमने एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, अगर आपने प्रोफेशनल email को setup नहीं किया है तो इस वीडियो के माध्यम से आप प्रॉपर तरीके से अपने प्रोफेशनल email को setup कर सकते हैं। आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो अपने प्रोफेशनल email को setup करने के बाद अब इसे आपको टेस्ट कर लेनी है कि यह प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं। तो हम यहाँ पे अपने प्रोफेशनल email को पहले webmail के अंदर लॉगिन कर लेते हैं और इसको देख लेते हैं कि यह प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं। उसके बाद हम इसे जीमेल एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन करेंगे, setup करेंगे। तो ये हमारा प्रोफेशनल email यहाँ पे webmail के अंदर लॉगिन हो रहा है। हम इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद हम चलते हैं जीमेल एप्लीकेशन के अंदर। तो यहाँ पे हमारा प्रोफेशनल email ओपन हो चुका है और ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है। यहाँ पे हमने एक टेस्ट मेल भी भेजा हुआ था, वो यहाँ पे रिसीव हो चुका है इनबॉक्स के अंदर। अब हम यहाँ से बैक हो जाते हैं और आ जाते हैं जीमेल एप्लीकेशन के अंदर। मोस्टली मैं यहाँ पे आपको जीमेल के अंदर इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर लोगों के पास एंड्रॉयड फ़ोन है और एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट आपको जीमेल का एप्लीकेशन मिला हुआ है, तो उस जीमेल एप्लीकेशन के अंदर ही आप इसको setup कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप चाहते हैं याहू के अंदर setup करना तो याहू के अंदर भी आप इजीली सेम यही प्रोसेस को फॉलो करके setup कर सकते हैं। हम यहाँ पे जीमेल एप्लीकेशन को ओपन कर लेनी है। यहाँ राइट साइड में ऊपर कॉर्नर में आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ से आपको क्लिक करनी है और नीचे में आपको ऐड अनदर अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करनी है। उसके बाद setup email का ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसमें आपको सबसे नीचे अदर के ऑप्शन को चूज कर लेनी है। अब यहाँ पे आपसे बोला जाएगा add your email address, enter your email address. तो यहाँ पे आपको कौन सी email एड्रेस डालनी है, यहाँ पे आपको अपनी प्रोफेशनल email डालनी है। जैसे कि हमारा प्रोफेशनल email है support at the rate digital journey support dot com, तो हम यहाँ पे अपना प्रोफेशनल email इंटर करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अब आपको अकाउंट टाइप चूज करनी है कि आप कौन से अकाउंट टाइप चूज करना चाहते हैं, personal P O P three, personal I M A P, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पर्सनल पी ओ पी थ्री इसे सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ से आपको अपनी बिजनेस email का लॉगिन पासवर्ड डालना है। तो हमारा लॉगिन पासवर्ड हम यहाँ पे फिल कर लेते हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको इनकमिंग सर्वर सेटिंग्स को कॉन्फ़िगर करनी है। यहाँ पे बहुत से लोग गड़बड़ कर देते हैं कि इनकमिंग सर्वर जो है उसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट आपका डोमेन नेम आता है तो उसे चेंज नहीं करते हैं, यहाँ आपको इसे चेंज करनी है। अब ये इनकमिंग सर्वर का पी ओ पी थ्री सर्वर का आपको नेम कहाँ पे मिलेगा, तो उसके लिए वापस से आपको जानी है अपनी प्रोफेशनल email के अंदर, ठीक है। हम यहाँ पे आ जाते हैं अपनी प्रोफेशनल email के अंदर। इसमें हम जाएंगे यूज़र के अंदर मैनेज के सेक्शन में। यहाँ पे आपको सर्वर सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा और जहाँ से आप अपनी पी ओ पी थ्री सर्वर का यहाँ से सर्वर नेम ले सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ से इसे कॉपी कर लेते हैं, इसे हम करेंगे यहाँ पे पेस्ट, ओके, then हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो ये हमारा इनकमिंग सर्वर सेटिंग हो रहा है। इनकमिंग सर्वर से क्या होगा कि जो भी email रिसीव होगा वो हमारे एप्लीकेशन के अंदर आएगा। अब उसके बाद आपको यहाँ पे S M T P server को setup करनी है, तो सेम आपको यहाँ से S M T P server का प्रोटोकॉल यहाँ से कॉपी करना है और उसे यहाँ पे पेस्ट कर देनी है, ठीक है। Then हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा आउटगोइंग सर्वर सेटिंग हो रहा है, जिससे कि हम email को भेजें। अब यहाँ पे आपको अकाउंट ऑप्शन के अंदर अपनी सिंक्रोनाइजेशन को अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेनी है, then आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देनी है। तो ये आपका email setup हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपना डिस्प्ले नेम दे देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देनी है, तो ये आपका email setup हो गया। अब हम जीमेल के अंदर जब लॉगिन करेंगे और यहाँ प्रोफाइल में जाएंगे तो नीचे में आपको दिखेगा कि यहाँ पे डिजिटल जर्नी सपोर्ट यानी कि आपका प्रोफेशनल email setup हो चुका है। यहाँ से आप इसे ओपन करके यहाँ से अपने email को मैनेज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने प्रोफेशनल email को जीमेल एप्लीकेशन के अंदर setup कर सकते हैं और प्रॉपर तरीके से आप एक ही एप्लीकेशन के माध्यम से अपने पर्सनल email को भी मैनेज कर सकते हैं और अपनी प्रोफेशनल email को भी मैनेज कर सकते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो आपको कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।